Hello students, welcome to Magnet Brains. My name is Abhishek Pandey, your teacher for current events. So Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सभी क्लास, सभी सब्जेक्ट के वीडियोस फ्री ऑफ कॉस्ट यहां पर प्रोवाइड किए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि कुछ वीडियोस देखने के बाद ना तो आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेना है, ना ही कोई पैकेज परचेज करना है, because best quality content best teachers के साथ आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है। सो, आज करंट इवेंट्स की इस सीरीज में रशिया और यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट को ध्यान में रखते हुए एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करूंगा। और केवल हम इस पर्टिकुलर ऑपरेशन के बारे में ही बात नहीं करेंगे, ऐसे बहुत सारे अलग-अलग तरीके की भारत सरकार और हमारी जो आर्म्ड फोर्सेज है उन्होंने यहाँ पर एक्सरसाइज यहाँ पर कंडक्ट करी है पहले के भी बहुत सारे इवेंट्स में, तो उसके बारे में भी हम डिस्कशन यहाँ पर करेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक यहाँ पर होने वाला है, इसमें हम operation ganga के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्या है कि आप सभी को पता है कि रशिया और यूक्रेन के बीच में जो है वो लड़ाई यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। रशिया और यूक्रेन के बीच में जो लड़ाई यहाँ पर हो रही है, है ना, इसमें अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो इसमें कई सारे ऐसे लोग हैं हमारे जो इंडियंस हैं जो यूक्रेन में पढ़ाई करने गए थे या जॉब पर्पज से गए थे, और वो यहाँ पर क्या है कि इस वॉर के बीच में जो है वो फंस गए। सो, उनको इवैक्यूएट करने के लिए, बाहर लेकर आने के लिए, अपने देश में वापसी कराने के लिए भारत सरकार ने जो यहाँ पर एक मिशन था यहाँ पर चलाया है जिसका नाम है operation ganga. कई सारे लोगों को यहाँ पर वापस लेकर आया जा चुका है और कई सारे लोगों को जो है वो लगातार इस सीरीज में आपको देखने को मिल रहा है। अभी यहाँ पर क्या हुआ है कि अभी न्यूज़ में जो है एक दुखद समाचार ये भी था कि कर्नाटका से हमारे भारत के जो एक स्टूडेंट थे जो यहाँ पर गोलियां वगैरह चल रही थी, जो बॉम्बिंग वगैरह हो रही थी, उसमें से एक भारतीय जो है उनकी यहाँ पर मृत्यु भी हो गई थी, ठीक है। तो भगवान उनकी आत्मा को जो है वो ज़रूर यहाँ पर शांति दे। लेकिन ऐसे बहुत सारे यहाँ पर हमारे लोग जो वहाँ पर फंसे हुए थे उनको यहाँ पर वापस लाने के लिए भारत सरकार लगातार अपने पूरे एफर्ट्स के साथ यहाँ पर काम कर रही है और अलग-अलग लोगों को जो है वो यहाँ से वापस लाने की जो ये पूरी की पूरी एक्सरसाइज है वो यहाँ पर कंडक्ट की जा रही है, ठीक है। सो अब यहाँ पर हम ये operation ganga के बारे में देखते हैं, ये operation ganga है क्या। सबसे पहले यहाँ पर न्यूज़ में देखते हैं। देखिए आप सभी को पता है कि ये है आपका पूरा का पूरा ये रशिया यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है और रशिया का बेस्ट फ्रेंड जो है वो यहाँ पर बेलारूस आपको देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये रोमानिया हो गया, ये आपका पोलैंड देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये ब्लैक सी हो गया, ये सी ऑफ अजोव है। यहाँ पर आपको जो ये स्ट्रेट देखने को मिलेगा इसको बोलते हैं कर्च स्ट्रेट। ये हो गया क्रीमिया, ये हो गया आपका डोनबास रीजन जिसमें लुहांस्क और डोनेस्कस आपको देखने को मिल रहा है, ये खार्किव हो गया, ठीक है। यही सब चीजें, ठीक है, ये अलग-अलग तरीके की चीजें, जैसे ये कैपिटल है क्यू, तो काफी सारी चीजें जो है ये लगातार न्यूज में है, तो इनके बारे में आपने सुना ही होगा। तो यहाँ पर क्या है कि इस तरीके की सिचुएशन क्रिएट हुई है। सो Government of India ने यहाँ पर एक लॉन्च किया है ऑपरेशन, ये एक इनिशिएटिव जिसका नाम है operation ganga, ठीक है। और यहाँ पर क्या है कि एक डेडिकेटेड ट्विटर हैंडल भी जो है वो स्टार्ट किया गया है जिसका नाम है ओपी गंगा हेल्पलाइन, ठीक है। याद रखिएगा, अगर आप में से कोई किसी की जान पहचान का व्यक्ति है जो यूक्रेन में यहाँ पर फंस गया है या उसको कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, तो आप इस चीज़ों को जो है ज़रूर शेयर करना। सो यहाँ पर ये ओपी गंगा हेल्पलाइन जो है वो आपको एक ट्विटर हैंडल देखने को मिलेगा, ताकि यहाँ पर जो भारतीय लोग हैं उनको इवैक्यूएट यहाँ पर किया जाए, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या है कि यूक्रेन में जो लोग फंसे हुए हैं, helpline to assist Indian evacuation from Ukraine has also been announced, ठीक है। मतलब कि एक ट्विटर हैंडल यहाँ पर स्टार्ट किया गया ताकि जो इंडियंस वहाँ पर फंसे हुए हैं उनको कैसे इवैक्यूएट करेंगे उसके बारे में उनको इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड की जाए। The tensions between Russia and Ukraine are currently heightened with the war erupting in Ukraine after the Russian military launches series of attacks recently. तो मतलब अलग-अलग तरीके से यहाँ पर अटैक वगैरह हुआ है, तो ये सब चीज़ें आप न्यूज़ में देख ही रहे हैं और इसके ऊपर काफ़ी सारे जो वीडियोस हैं वो भी यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। तो इसी सीरीज़ में जो है आप ये देख सकते हैं कि वहाँ पर सिचुएशन जो है वो बहुत ज़्यादा सीवियर आपको देखने को मिल रही है। अब ये जो operation ganga है वो यहाँ पर क्या है, तो आप इस तरीके से फोटो देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से लोगों को वहां से इवैक्यूएट किया जा रहा है। सो आप ये देख सकते हैं कि ये एक इवैक्यूएशन मिशन है ताकि जितने भी इंडियंस हैं यहाँ पर, ठीक है, जो भारतीय लोग हैं, ठीक है, जो कि यहाँ पर आपको यूक्रेन में आपको फंसते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, उनको यहाँ पर वापस लाया जाए, है ना। न्यूज़ में ये भी चीज़ें निकल कर सामने आ रही है कि जो हमारे फ्रेंडली नेशन है नेपाल वगैरह, ठीक है, वहाँ पर जो नेपाली सिटीजन्स वगैरह हैं उनको भी हमने यहाँ पर इवैक्यूएट किया है। There were around 20,000 Indians including students stuck in Ukraine, मतलब करीब 20,000 लोग जो हैं वो यहाँ पर यूक्रेन में आपको फंसते हुए दिखाई दिए। मतलब बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो मेडिकल साइंस वगैरह की पढ़ाई करने के लिए गए, है ना, कई सारे जॉब वगैरह है, कई सारी फैमिलीज आपको देखने को मिलेंगी। तो ओवरऑल करीब 20 से 25,000 जो इंडियंस हैं वो आपको यूक्रेन में देखने को मिलेंगे जो कि यहाँ पर फंस गए थे। और यहाँ पर क्या है कि ये देखिए, ये जो नंबर है ये वेरी कर सकता है, है ना, कि अभी हो सकता है कि नंबर जो है वो इंक्रीज हो गया होगा ऑटोमेटिकली। सो एयर इंडिया जो यहाँ पर है उसने यहाँ पर क्या किया है कि करीब, जब मैं यहाँ पर आपको ये नंबर यहाँ पर बता रहा हूँ तो ये इंक्रीज भी होते हुए आपको दिखाई देंगे। तो बहुत सारे लोगों को एयर इंडिया की जो फ्लाइट्स हैं, ठीक है, अभी आपको सभी को पता है कि एयर इंडिया जो है वो टाटा जो यहाँ पर कंपनी है उसके पास आपको दोबारा यहाँ पर देखने को आते हुए मिली है, ठीक है। अभी एयर इंडिया को टाटा जो ट्रस्ट है उसने यहाँ पर खरीद लिया है। सो यहाँ पर क्या है कि करीब बहुत सारे इंडियंस जो है उनको यहाँ पर यूक्रेन से भारत लेकर आया गया है। The Indian evacuation flights are operating from neighbouring countries like Romania and Hungary, है ना, क्योंकि वहां पर वॉर की सिचुएशन है। तो यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि जो रोमानिया है, ठीक है, और हंगरी है, वहां से आपको ये जो इंडियन आपको ये जो फ्लाइट्स वगैरह है ये ऑपरेट होती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। मैंने आपको अभी ये नेबरिंग कंट्रीज के बारे में दिखाया था, ठीक है, ये रोमानिया वगैरह यहाँ पर हो गया, ठीक है, फिर उसके बाद ये पोलैंड वगैरह। तो अलग अलग तरीके की जो यहाँ पर आपकी नेबरिंग कंट्रीज हैं वहां से क्या कर रहे हैं कि इनको यहाँ पर ऑपरेट किया जा रहा है, ठीक है। उसके बाद the government is also facilitating evacuation of stranded Indians from its border crossing Romania, Hungary, Poland and Slovakia. तो जो बॉर्डर वगैरह क्रॉस करके दूसरी कंट्रीज में यहाँ पर पहुंच रहे हैं, वहां से भी क्या किया जा रहा है कि जो इंडियंस हैं उनको इवैक्यूएट कर रहे हैं ताकि उनको यहाँ पर अपने देश जो है वो वापस लाया जा सके। तो अलग-अलग तरीके के जो मीन्स हैं उनके तहत यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो हमारे इंडियंस वहां पर फंसे हुए हैं यूक्रेन में उनको हम यहाँ पर वापस ला रहे हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको यहाँ पर समझना है। तो operation ganga में जो यूक्रेन वगैरह में यहाँ पर लोग फंस गए हैं उनको वापस लाने की जो पूरी की पूरी चीजें हैं वो यहाँ पर कंप्लीट की जा रही है। अब उसके बाद अगर आप देखेंगे सो हमने केवल जो यहाँ पर operation ganga है उससे तो हमको ये समझ में आ गया कि operation ganga से यूक्रेन के लिए हमने काम किया है, ठीक है। लेकिन ऐसे बहुत सारे ऑपरेशन हैं जो आपको देखने को मिलेंगे। So what are the evacuation operations carried out by India, है ना, कौन कौन से ऑपरेशंस यहाँ पर इंडिया ने कैरी आउट किए हैं आज तक, उनके बारे में एक थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं। सबसे पहले अगर हम देखेंगे तो operation ganga, जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया कि जो लोग यूक्रेन में फंसे हुए हैं उनको लेकर आएंगे, और आप ये कह सकते हैं कि वॉर वगैरह आपको देखने को मिला है रशिया की वजह से, ठीक है, यूक्रेन में, जिसकी वजह से ये सिचुएशन यहाँ पर क्रिएट हुई है। व्लादिमीर जेलेंस्की जो है वो यहाँ के यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं, और यहाँ पर ये आपको पुतिन देखने को मिल रहे हैं जो कि रशिया के प्रेसिडेंट आपको देखने को मिलते हैं। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो वंदे भारत भी एक मिशन यहाँ पर लॉन्च किया गया था, ये 2020 में किया गया था, जब कोविड नाइनटीन पेंडेमिक यहाँ पर आपको पूरी दुनिया में आपको देखने को मिल रहा था। उस टाइम पीरियड पर सेंट्रल जो हमारी गवर्नमेंट है उसने वंदे भारत मिशन यहाँ पर स्टार्ट किया था to bring back Indian citizen stranded in the foreign countries. मतलब कि यहाँ पर क्या है कि वंदे भारत के तहत कोविड नाइन्टीन की वजह से फ्लाइट्स वगैरह यहाँ पर बंद हो गई थी, तो आप ये कह सकते हैं कि जो लोग विदेशी यहाँ पर कंट्रीज हैं, है ना, विदेश में यहाँ पर फंस गए थे, उनको बाहर लाने के लिए, है ना, जो केंद्र सरकार है उसने यहाँ पर क्या किया था कि वंदे भारत जो मिशन है वो यहाँ पर स्टार्ट किया था। It is in the multiple phase of the operation about 60 lakh Indians were brought back as on the 30 April 2021। मतलब करीब आप ये कह सकते हैं कि बहुत सारी इसमें फ्लाइट्स वगैरह लॉन्च करी गई और करीब 60 लाख जो भारतीय लोग हैं, ठीक है, उनको यहाँ पर वापस इंडिया लेकर आया गया था वंदे भारत के तहत, ठीक है। फिर उसके बाद हमने ऑपरेशन समुद्र सेतु जो है वो यहाँ पर स्टार्ट किया था 2020 में, है ना। ऑपरेशन समुद्र सेतु के तहत यहाँ पर क्या किया था कि एक नेवल ऑपरेशन था as part of the national effort to bring home Indian citizen from overseas during the COVID nineteen pandemic. मतलब कि कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के दौरान आप ये कह सकते हैं कि जैसे यहाँ पर ये I N S Jalashwa है, है ना, I N S मगर है, ये इस तरीके के जो शिप्स वगैरह थे वो यहाँ पर बाहर की जो कंट्रीज है वहाँ पर जाते थे और जो इंडियन यहाँ पर फंस गए हैं उनको यहाँ पर वापस लेकर आया जाता था। तो आप ये कह सकते हैं कि भारत सरकार, ठीक है, हमेशा यहाँ पर अपने उन नागरिकों के लिए जो है वो रेडी रहती है जो इस तरीके की सिचुएशंस में यहाँ पर फंस गए हैं। चाहे आप हमारा operation ganga देखिए, वंदे भारत मिशन देखिए या ऑपरेशन समुद्र सेतु देखिए, काफ़ी अलग-अलग तरीके की चीज़ें जो है उनके तहत हमने अपने इंडियंस को जो है वो इवैक्यूएट किया है। और आप ये कह सकते हैं कि यहाँ पर जो सी वगैरह से करीब 4000 लोगों को जो है वो यहाँ पर इंडिया वापस लेकर आया गया था, ठीक है। जैसे अगर आप देखेंगे तो I N S Jalashwa इसमें यूज़ किया गया, ठीक है, ऐरावत यूज़ किया गया, शार्दुल, मगर, ठीक है, ये सब चीज़ों ने इस पूरे के पूरे ऑपरेशन में यूज़ किया। और करीब 55 दिन में आप ये कह सकते हैं, ठीक है, कि यहाँ पर traversing more than 23,000 kilometre by sea, मतलब कि 23,000 किलोमीटर की यहाँ पर डिस्टेंस जो है वो यहाँ पर ट्रेवल करी गई और करीब यहाँ पर 4,000 लोगों को यहाँ पर वापस लाया गया, ठीक है। तो नंबर यहाँ पर वेरी कर सकते हैं, लेकिन अप्रोक्सीमेटली आप कह सकते हैं कि ये सारी चीजें जो हैं वो आपको देखने को मिल रही। तो ऑपरेशन समुद्र सेतु जो था वो नेवी का ऑपरेशन यहाँ पर देखने को मिल रहा था। फिर उसके बाद इवैक्यूएशन फ्रॉम ब्रसेल्स, ठीक है, आप सभी को पता है कि यहाँ पर नेटो का हेडक्वार्टर है, ठीक है, यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये सब जो है ये बेल्जियम की राजधानी ब्रसेल्स में है। तो 2016 में हमने यहाँ पर क्या किया था कि जो बेल्जियम है ना, यहाँ से भी कुछ इवैक्यूएशन जो है वो यहाँ पर करी थी, है ना। जैसे यहाँ पर क्या हुआ था, बेल्जियम में टेररिस्ट स्ट्राइक जो है वो आपको देखने को मिलता था ब्रसेल्स एयरपोर्ट में, and one at the Maelbeek metro station in central Brussels, ठीक है। मतलब वहां पर क्या हुआ कि जो टेररिस्ट वगैरह हैं उन्होंने यहाँ पर अटैक कर दिया था उनके एयरपोर्ट पर और मेट्रो स्टेशन पर, और करीब यहाँ पर 242 इंडियंस थे, जिसमें से 28 यहाँ पर क्रू मेंबर्स थे, return to India in a Jet Airways flight, ठीक है। तो वहां पर उनको भी यहाँ पर क्या किया गया, इवैक्यूएट किया गया। जो भारतीय यहाँ पर फंस गए थे, जो क्रू मेंबर्स वगैरह थे, उनको यहाँ पर जेट एयरवेज फ्लाइट से जो है वो भारत लेकर आया गया। तो जब बेल्जियम में यहाँ पर इस तरीके की प्रॉब्लम हुई थी तब भी इंडियंस को जो है वो यहाँ पर इवैक्यूएट किया गया। भारत सरकार की जिम्मेदारी थी और भारत सरकार ने यह काम बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर कंप्लीट किया था। फिर ऑपरेशन राहत आपको देखने को मिलेगा 2015 में। 2015 में ऑपरेशन राहत में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या था, यमनी गवर्नमेंट और जो हौथी रेबल है, ठीक है, मतलब हौथी रेबल्स बेसिकली यहाँ पर क्या है कि ये आप ये समझ लीजिए कि यहाँ पर क्या है कि ये यमन में रहने वाले लोग हैं जो आप कह सकते हैं कि सरकार के अगेंस्ट यहाँ पर जो है वो देखने को मिलेंगे। सो यमनी गवर्नमेंट और जो हौथी रेबल्स हैं उनके बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट आपको देखने को मिलती थी, है ना। Thousand of Indians were stranded at Yemen was not accessible by air due to a no fly zone announce by the Saudi Arabia, है ना। मतलब इसमें यहाँ पर क्या हुआ था कि सऊदी अरेबिया ने यहाँ पर क्या कह दिया था कि नो फ्लाई जोन, मतलब यहाँ से कोई फ्लाइट वगैरह जो है वो यहाँ पर नहीं जाएगी, है ना। तो ये चीजें यहाँ पर आपको देखने को मिली। Under operation Rahat India evacuated nearly 5600 people from Yemen, ठीक है। लेकिन उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ कि भारत ने यहाँ पर जो है ऑपरेशन राहत यहाँ पर स्टार्ट किया, जिसकी वजह से यमन से करीब हम 5600 जो यहाँ पर लोग हैं उनको यहाँ पर वापस लेकर आ पाए, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर समझना है, है ना। हौथी रिबल्स बेसिकली यहाँ पर ये बोलता है सऊदी अरेबिया की यमन वगैरह जो है वो यहाँ पर, यमन में हौथी रिबल्स जो है उनको यहाँ पर ईरान वगैरह जो है वो सपोर्ट करता है। तो इस चक्कर में यहाँ पर सऊदी अरेबिया ने नो फ्लाई जोन कर दिया था कि हमारे यहाँ से कोई फ्लाइट वगैरह नहीं जाएगी। लेकिन भारत सरकार ने ऑपरेशन राहत के तहत करीब 5600 जो इंडियंस हैं उनको यहाँ पर वापस लेकर आए, ठीक है। तो ऑपरेशन राहत से याद रखिएगा यमन से लोगों को यहाँ पर इवैक्यूएट किया गया था। फिर ऑपरेशन मैत्री आपको देखने को मिलेगा 2015 में ही, है ना। अब यहाँ पर क्या हुआ कि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस ने यहाँ पर स्टार्ट किया था और 2015 में क्या हुआ था कि नेपाल में अर्थक्वेक आया था। नेपाल की राजधानी जो है वो यहाँ पर आपको काठमांडू देखने को मिलेगी, है ना। और यहाँ पर अर्थक्वेक जब यहाँ पर आया तो एक रिलीफ ऑपरेशन और रेस्क्यू ऑपरेशन था जो भारत सरकार के द्वारा इस तरीके से यहाँ पर स्टार्ट किया गया था और joint army air force operation था। और करीब यहाँ पर क्या है कि 5000 जो इंडियंस हैं उनको नेपाल से एयरफोर्स के द्वारा और जो सिविलियन प्लेन्स हैं, ठीक है, उनके द्वारा यहाँ पर वापस लाया गया। और आप ये कह सकते हैं कि Indian army successfully evacuated 170 foreign national from the US, the UK, Russia and Germany, ठीक है। तो और भी बहुत सारे यहाँ पर इंडियन आर्मी वगैरह थे, मतलब उसमें यहाँ पर यूएस के, यूके के, रशिया, जर्मनी के भी यहाँ पर टूरिस्ट वगैरह जो है वो यहाँ पर आए थे। तो इंडियन आर्मी ने करीब 170 जो फॉरेन नेशनल्स लोग थे उनको भी यहाँ पर इवैक्यूएट किया था, उनको भी यहाँ पर जो है आप ये कह सकते हैं कि रेस्क्यू किया। तो 2015 का जो ऑपरेशन मैत्री था, ठीक है, ये यहाँ पर नेपाल में आपको देखने को मिलेगा। तो उस टाइम पीरियड पर भी भारत सरकार ने अपने नागरिकों को जो है वो यहाँ पर इवैक्यूएट किया। फिर 2011 में अगर आप देखेंगे तो ऑपरेशन सेफ होम कमिंग आपको देखने को मिलेगा 2011 में, है ना। 2011 में इंडिया ने ऑपरेशन होम कमिंग जो है वो यहाँ पर लॉन्च किया था, क्योंकि यहाँ पर क्या था कि ये लीबिया, लीबिया की राजधानी त्रिपोली आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, जहां से कर्नल गद्दाफी जो है वो बिलोंग करते थे। सो यहाँ पर क्या है कि भारतीय नागरिक जो कि लीबिया में यहाँ पर फंस गए थे, वहां से उनको वापस लाने के लिए ऑपरेशन होम कमिंग स्टार्ट किया गया था। और करीब 15,400 जो इंडियन नेशनल लीबिया में थे उस टाइम पीरियड पर उनको भारत सरकार सक्सेसफुली भारत लेकर आई। The air sea operation was conducted by the Indian Navy and Air India, ठीक है, मतलब जो सी ऑपरेशन था वो इंडियन नेवी के द्वारा किया गया और एयर वाला एयर इंडिया के द्वारा किया गया, ठीक है। मतलब जब सारे लोग यहाँ पर साइड हो जाते हैं उस टाइम पीरियड पर एयर इंडिया जो है वो एक इतिहास रहा है कि एयर इंडिया ने यहाँ पर मदद करी है लोगों की। और आज के टाइम पीरियड पर भी operation ganga में भी अगर आप देखोगे तो एयर इंडिया की फ्लाइट्स यहाँ पर जाकर जा रही हैं और लोगों को वापस लेकर आ रही है, ठीक है। तो ऑपरेशन सेफ होम कमिंग से यहाँ पर लीबिया से लोग जो थे उनको यहाँ पर बाहर लाया गया। फिर उसके बाद ऑपरेशन सुकून देखिए, ऑपरेशन सुकून था 2006 का। इसमें क्या हुआ था, इसराइल और लेबनान के बीच में जो है एक मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट आपको देखने को मिली थी और India rescued stranded citizens by launching this operation which is now famously known as the, ठीक है, बेरत सी लिफ्ट, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पर क्या है, लेबनान की राजधानी बेरत आपको देखने को मिलेगी। सो वहां से क्या है कि बेरत जो यहाँ पर सी लिफ्ट है, तो भारत ने यहाँ पर क्या किया, ऑपरेशन सुकून जो है वो स्टार्ट किया था उस टाइम पर। इसराइल और लेबनान के बीच में जो है वो यहाँ पर एक कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिली थी, जिसकी वजह से भारत ने वहां पर जो फंसे हुए इंडियंस हैं उनको यहाँ पर रेस्क्यू करके भारत में वापस लेकर आए थे। तो इसको हम बेरत जो यहाँ पर सी लिफ्ट है उसको अब हम यहाँ पर कहते हैं। It was the largest naval rescue mission since the, ठीक है, डंकर्क इवैक्यूएशन, ठीक है। मतलब यहाँ पर ये डंकर्क जो इवैक्यूएशन है उस टाइम पीरियड पर सबसे बड़ा होता था, लेकिन इस पर्टिकुलर मिशन के बाद अगर आप देखेंगे तो बेरत सी लिफ्ट जो है वो सबसे बड़ा आपको यहाँ पर जो है, मतलब ये जो डंकर्क इवैक्यूएशन है उसके बाद ये बड़ा आपको यहाँ पर इवैक्यूएशन देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर क्या है कि the task force evacuated about 2280 people including some Nepalese and Sri Lankan national between 19 July and 1 August 2006। तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा यहाँ पर आपको काम होता हुआ देखने को मिला था, ठीक है, ऑपरेशन सुकून 2006।
फिर 1990 का जो यहाँ पर कुवैत एयरलिफ्ट था, आपने ये मूवी देखी होगी अक्षय कुमार की एयरलिफ्ट मूवी, ये इसी के ऊपर जो है वो बेस्ड आपको देखने को मिलती है। तो 1990 का कुवैत एयरलिफ्ट है और इसमें यहाँ पर करीब आप ये कह सकते हैं कि करीब एक लाख जो इराकी सोल्जर्स थे armed with 700 tanks march into the Kuwait, the royals and the VIPs had fled to Saudi Arabia, है ना। मतलब आप ये कह सकते हैं कि करीब एक लाख जो इराकी सोल्जर्स थे उन्होंने यहाँ पर कुवैत पे अटैक कर दिया था। जो बड़े बड़े लोग थे, वीआईपीज वगैरह थे, वो यहाँ पर सऊदी अरेबिया भाग गई। General public was left behind to fend for themselves और over one lakh seventy thousand of these stranded in Kuwait were Indians. मतलब आप ये कह सकते हैं कि बहुत सारे लोग यहाँ पर थे कि जो कि इंडियंस वगैरह भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे थे, ठीक है। मतलब काफी नंबर में एक लाख सत्तर हजार जो थे वो इंडियंस थे। So India kicked off the evacuation process in which over one lakh seventy thousand Indians were airlifted और इनको यहाँ पर जो है वो वापस यहाँ पर लाया गया। तो ये एयरलिफ्ट वाली जो एक्सरसाइज थी वो आपको कुवैत में देखने को मिलती थी, 1990 में इस तरीके की एक्सरसाइज हुई। सो, अगर हम इस तरीके की एक्सरसाइज यहाँ पर देखें तो भारत सरकार अपने नागरिकों के लिए चाहे वो किसी भी देश में हो हमेशा यहाँ पर खड़ी रहती है और अलग-अलग तरीके से उनको यहाँ पर जो भी रिलीफ ऑपरेशंस प्रोवाइड करना चाहिए वो यहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा है। डेफिनेटली हम लोग operation ganga के तहत यूक्रेन में जो फंसे हुए भारतीय लोग हैं उनको भी यहाँ पर वापस लेकर आएंगे। आपको अपनी सरकार के ऊपर भरोसा करने की आवश्यकता है, ठीक है। उनके द्वारा जो भी यहाँ पर एक्शन लिए जा रहे हैं उससे डेफिनेटली हम सभी लोगों को भारत में लेकर आएंगे। अभी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा, आपको एक तरफ सारे ऑपरेशन दे देंगे, एक तरफ जो जहां से इवैक्यूएट किया था उन कंट्रीज के नाम दे देंगे और आपसे बोलेंगे कि इसको मैच करो, है ना। तो आपको ये पता होना चाहिए कि कुवैत एयरलिफ्ट से कुवैत से किया था, ऑपरेशन सुकून जो है वो लेबनान से किया था, ऑपरेशन सेफ होप कमिंग जो है वो लीबिया से किया था, मैत्री नेपाल से किया था, राहत जो है वो यमन गवर्नमेंट के बीच में जब यहाँ पर प्रॉब्लम चल रही थी। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि कौन सा यहाँ पर ऑपरेशन है, कौन से साल में किया गया था और वो कौन सी कंट्री में किया गया। अगर ये चीजें आपको ध्यान रहेगी तो इस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं वो आप आसानी से अटेम्प्ट कर पाओगे, ठीक है। तो गाइज ये था आज का हमारा सेशन। और बाकी जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए Magnet Brains Hindi YouTube channel यहाँ पर स्टार्ट किया गया है, आप इसको ज़रूर ज्वाइन करें क्योंकि इसमें आपको सभी कंटेंट जो है वो हिंदी माध्यम में प्रोवाइड किया जाता है, जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। बाकी यहाँ पर क्या इस, हाँ, तो इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स को, सभी को यहाँ पर शेयर करना है कि यहाँ पर आपको सब कुछ जो है वो हिंदी में प्रोवाइड किया जाएगा। Magnet Brains पर केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की जो भी यहाँ पर क्लासेस होती हैं वो आपको 100% यहाँ पर फ्री प्रोवाइड की जाती हैं। और आपकी सुविधा के लिए Magnet Brains की ऑफिशियल ऐप और वेबसाइट पर सभी क्लास, सभी सब्जेक्ट की वीडियोस को एक अरेंज फॉर्मेट में प्रोवाइड किया गया है। तो आज ही विजिट करके अपनी प्रिपरेशन जो है वो आप यहाँ पर स्टार्ट करें। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो सेशन को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ, परिवार के साथ इस video को ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस video के तहत इस पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन को यहाँ पर सीख सकें, जान सकें। अगले सेशन में एक नए टॉपिक के साथ मिलूंगा, तब तक keep smiling and keep preparing, लगे रहो, एग्जाम क्लियर करो। Thank you so much, जय हिंद।